जय हिंद, welcome to my YouTube channel. मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. 67 BPSC के लिए लगातार हमारा वीडियोस आ रहा है, चाहे वो प्रैक्टिस सेट हो, करंट अफेयर्स हो या तो फिर Bihar Special का वीडियोस हो। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हो, आप जाके एक बार चैनल का ओवरव्यू लो, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। आज का वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम कवर अप करेंगे 2011 census यानी 2011 की जनगणना को आज हम कवर अप करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा, क्योंकि इस वीडियो के बाद आपके 2 से 3 नंबर एग्जाम में पक्के हो जाने हैं, क्योंकि ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है। census से क्वेश्चन आता ही आता है, आप इग्नोर नहीं कर सकते हो। हमारा प्रयास अगर आपको अच्छा लगे वीडियो को जरूर जरूर शेयर करिएगा, नए लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियोस लगातार हम पोस्ट करते रहेंगे। और कल हमारा Bihar Special census आने वाला है, तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने नहीं किया है तो नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। साथ ही साथ मैं बता दूं, Bihar Special का हमारे चैनल पर सीरीज चला था 1000 एमसीक्यूज का, अगर आपने वो नहीं देखा है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दिख जाएगा, आप जाकर डायरेक्टली देख सकते हैं। और उस 1000 एमसीक्यूज का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप जस्ट फिफ्टी रुपीज पे करके वो पीडीएफ हमसे प्राप्त कर सकते हैं। और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए क्या प्रोसीजर मैं वही बता दूंगा। साथ साथ एक और हमारे चैनल पे अभी ऑफर चल रहा है, जस्ट सेवेंटी रुपीस पे करके 67 bpsc के लिए हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं। इसका खासियत ये होगा कि जितने भी पेड कोचिंग संस्थान होते हैं, परफेक्शन, आस्था, दृष्टि, इन सब के जो पेड कोचिंग क्लासेस के जो प्रैक्टिस होते हैं, ये सब हमारे पीडीएफ जो है टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करवाया जाएगा इन सबका पीडीएफ, तो आप वहां जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और over the period of time 67th BPSC तक काफी सारी चीजें यहाँ पे प्रोवाइड करी जाएंगी जब तक 67th BPSC का प्री का एग्जाम नहीं हो जाता। काफी बच्चों को दिक्कत ये रहता है, वो बोलते हैं सर हमको ग्रुप नहीं जुड़ना है, खासकर लड़कियां, कुछ सिक्योरिटी इशूज होती हैं, तो वो बोलती हैं हमें अलग से ही सेपरेटली आप पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया, उनके लिए भी जुगाड़ कर दिया गया है, व्यवस्था कर दी गई है। 20 सेट उनको दिया जाएगा, राइट, जिसमें से होगा देखिए परफेक्शन का 15 होगा और साथ ही साथ आस्था का 5 सेट होगा। सारे के सारे बाइलिंगुअल होंगे तो कोई दिक्कत नहीं, इंग्लिश हिंदी दोनों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना है, ठीक है। जस्ट सेवेंटी फाइव रुपीज आपको पे करना है और इसी नंबर के ऊपर आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज देना है, चाहे वो Bihar Special के लिए हो, ग्रुप में जुड़ने के लिए हो, या तो फिर आपको जस्ट सिर्फ प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ लेना हो, कुछ भी करना हो इस नंबर पे आप पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजेंगे। पेटीएम, फोन पे, गूगल पे आप कुछ भी कर सकते हैं, एनीथिंग you want.
Comment करके अपने राय और हम बेहतर क्या-क्या कर सकते हैं, हमें और किन-किन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए, आप ज़रूर हमें सजेस्ट करें। चलिए तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखिए जनगणना के हिसाब से संबंधी प्रमुख तथ्य जो है यहाँ पे हम देखेंगे। पहली बार भारत में जो विविध विधिवत जो जनगणना हुई थी 1872 में हुई थी, ठीक है। बहुत बार ये एग्जाम में पूछा भी गया है, पूछा जाता रहा है, पूछा जाता रहेगा। पहली बार नियमित जनगणना जो है 1881 से शुरू हुई, ठीक। जनसंख्या का महाविभाजन वर्ष जो कहा जाता है वो 1921 को कहा जाता है, ठीक है। जनसंख्या का महाविभाजन वर्ष 1921 को कहा जाता है। जनसंख्या का लघु विभाजन वर्ष जो है 1951 इसे कहा जाता है, ठीक है। अब आते हैं 2011 की जनगणना के क्रम पर, ठीक है। जनगणना 2011 का जो क्रम है यह 15वां है। देखिए अभी अगर एग्जाम में आए कि 2011 का जनगणना है वो कौन से नंबर का जनगणना था, तो फिफ्टींथ था। अब जो 2021 में जो होने वाला है, जो हमारे पास आंकड़ा आएगा वो 16वां होगा, ठीक है। चलिए जनगणना 2011 का प्रमुख स्लोगन जो था, जनगणना 2011 का प्रमुख स्लोगन, ठीक है, हमारी जनगणना हमारा भविष्य, ठीक है। जनगणना 2011 की जो प्रमुख विशेषता थी क्या थी, तो बायोमेट्रिक डाटाबेस पर आधारित राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर का निर्माण इसमें किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम।
राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर में एकत्रित आंकड़ों के आधार पर भारतीय नागरिक की आयु जिसे यूनिक आईडी नंबर प्रदान किया जाएगा 15 वर्ष ये हो गया है, ठीक है। और जनगणना 2011 पर कुल व्यय जो किया गया था 2011 पर वो 22,000 मिलियन रुपए किया गया था, 22,000 मिलियन रुपए। जनगणना पर प्रति व्यक्ति आय जो दर्शाई गई थी 2011 जनगणना के हिसाब से तो 18.19 रुपए, ठीक। जनगणना कार्यकर्ताओं की संख्या कितनी थी तो 2.7 मिलियन कार्यकर्ता थे, लगभग सत्ताईस लाख के आसपास जो है, दो लाख, दो लाख सत्तर हजार के आसपास, नॉट सत्ताईस लाख, बीस लाख सत्तर हजार के आसपास जो है यहाँ पे जनगणना कार्यकर्ता थे 2.7 मिलियन, ठीक है। अब यहाँ देखिए जन, जनगणना 2011 की विधिवत शुरुआत जो है 1 अप्रैल 2010 से स्टार्ट हो गई थी। जनगणना 2011 की विधिवत शुरुआत, काउंटिंग का जो बात है, प्रोसेस जो है, ये 1 अप्रैल 2010 से स्टार्ट हो गया था, ठीक है। और जनगणना 2011 का अंतिम आंकड़े का प्रकाशन जो कब किया गया, 31 मार्च 2011 को फाइनल डाटा ये प्रस्तुत किया गया था। जनगणना 2011 के फाइनल आंकड़ों का प्रकाशन 13 अप्रैल 2013 में ये जो है दे दिया गया फाइनल आंकड़े, ठीक है। जनगणना 2011 के फाइनल आंकड़े 13 अप्रैल 2013 में फाइनल आंकड़े को जो है वो बिल्कुल पब्लिश कर दिया गया, बिल्कुल फाइनल, बिल्कुल बन के एकदम 100% फाइनल वाला, ठीक है। राज्य एवं संघ शासित प्रदेशों की संख्या कितनी थी उसमें 36, ठीक है। और जिले की संख्या 640, ठीक है। प्रखंडों की संख्या जो थी 5924 थी और शहरों की संख्या 7936। प्रखंड और शहर ये ध्यान में रखेंगे आप लोग, प्रखंडों की संख्या 5924 और शहरों की संख्या 7936। अब देखिए भारत की जनसंख्या जो है 2011 इस हिसाब से बात करना है तो कुल जनसंख्या जो थी वो 121 करोड़ 5 लाख उनहत्तर हजार पाँच सौ तिहत्तर, ये कुल जनसंख्या थी। विश्व की कुल जनसंख्या का प्रतिशत जो हो गया भारत में 17.5% भारत में निवास करते हैं। पुरुष जनसंख्या जो हो गया तभी के हिसाब से बासठ करोड़ इकतीस लाख इक्कीस हजार आठ सौ तैंतालीस और महिला जनसंख्या अंठावन करोड़ चौहत्तर लाख सैंतालीस हजार सात सौ तीस। पुरुष जनसंख्या अगर प्रतिशत में बात करें तो 51.47% और महिला जनसंख्या जो हो गया 48.53% महिलाओं की जनसंख्या हो गई 2011 की जनसंख्या जनगणना के हिसाब से। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जो राज्य है वो उत्तर प्रदेश, 2011 जनगणना के हिसाब से उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस। सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली एक करोड़ सड़सठ लाख सत्तासी हजार नौ सौ इकतालीस, ठीक है। और लीस्ट न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम है छः छः लाख दस हजार पाँच सौ सत्तर। और न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश की बात की जाए तो लक्षद्वीप है ये चौंसठ हजार चार सौ तिहत्तर। शिशु जनसंख्या की बात की जाए जीरो से छः वर्ष की आयु समूह में तो ये जो था तभी के हिसाब से सोलह करोड़ चौवालीस लाख अठहत्तर हजार एक सौ पचास यानी तेरह दशमलव छः परसेंट हो गया टोटल जनसंख्या का। और पुरुष जनसंख्या में जो है ठीक है, यहाँ देखिए शिशु जनसंख्या का ओवरऑल बात हुआ है, शिशु जनसंख्या, ठीक है, जो कुल शिशु अब इसमें लड़कियां लड़के दोनों आ गए, ठीक है। अब यहाँ पुरुष जनसंख्या शिशु जनसंख्या में की बात हो रही है कि शिशु में जो है मतलब मेल जो शिशु हो गए उनकी बात हो रही है, ठीक है। तो पुरुष जनसंख्या उसमें थी आठ करोड़ संतावन लाख बत्तीस हज़ार चार सौ सत्तर यानी तेरह दशमलव आठ परसेंट, और यहाँ पे महिला जनसंख्या जो हो गया सात करोड़ सतासी लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ अस्सी, तेरह दशमलव चार परसेंट, ठीक है। अब देखिए शिशु लिंगानुपात जीरो से छः वर्ष की आयु समूह 919 महिलाएं प्रति 1000 पुरुष पर, शिशु लिंगानुपात की यहाँ बात हो रही है, ठीक है, यानी 919 लड़कियां पर 1000 लड़कों पे एग्जिस्ट करती थी 2011 में। अभी जो 21 में आएगा डाटा ये बिल्कुल चेंज हो जाएगा, तो आपको अपडेट होना पड़ेगा। हम दोबारा से 2021 का जैसे ही जनगणना आएगा हम बिल्कुल आपके लिए वीडियोस लेके आएंगे, ठीक है। जनसंख्या की वृद्धि दर देखिए 2011 में जो है बात हो रही है, दशकीय वृद्धि जो हुई है अट्ठारह करोड़ उन्नीस लाख उनसठ हज़ार चार सौ अंठावन की। दशकीय वृद्धि दर कितनी रही है तो सत्रह दशमलव छः चार परसेंट की, ठीक है। दशकीय वृद्धि दर पुरुषों में दर्ज जो की गई है नौ करोड़ नौ लाख पैंसठ हज़ार इकहत्तर, ठीक है। और दशकीय वृद्धि दर वृद्धि दर दशकीय जो यहाँ बात है पुरुषों में परसेंट की बात अगर की जाए तो 17.1 परसेंट हो गया। महिलाओं में दशकीय वृद्धि दर नौ करोड़ नौ लाख चौवन हज़ार दो सौ छिहत्तर, ठीक है। तो यहाँ जो दशकीय वृद्धि दर महिलाओं में बात की जाए तो अठारह अठारह दशमलव तीन परसेंट, जो कि पुरुषों के मुकाबले एक परसेंट अधिक है दशकीय वृद्धि दर महिलाओं में, राइट। चलिए अब देखिए सर्वाधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जो राज्य है वो उत्तर प्रदेश है, 2011 की जनसंख्या के हिसाब से बात हो रहा है, ठीक है। और न्यूनतम दशकीय जनसंख्या दर, वृद्धि दर वाला जो राज्य है वो सिक्किम है, ठीक है। अब देखिए जनसंख्या घनत्व 2011 के हिसाब से बात हो रही है, तो जनसंख्या घनत्व जो है तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति किलोमीटर के हिसाब से हमारे इंडिया में एग्जिस्ट करते हैं। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य जो है वो बिहार है, जहां अभी आप एग्जाम देंगे bpsc का, ठीक है, 66 bpsc, ये बिहार ही है सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य, ठीक। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश की बात हुई तो दिल्ली है, और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जो राज्य हो जाएगा वो अरुणाचल प्रदेश है, न्यूनतम लीस्ट। साक्षरता दर की बात करते हैं दो हज़ार ग्यारह, 2011 के जनगणना के हिसाब से, तो साक्षरता दर जो है 73% इंडिया की है, और पुरुष साक्षरता दर इसमें 80.9% है, ठीक। अब यहाँ देखें महिला साक्षरता दर जो है 64.6%, सर्वाधिक साक्षरता दर वाला राज्य केरल हो गया 94%, सबसे ज़्यादा इंडिया में है। न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य जो है बिहार, सबसे लीस्ट, जहां भी आप छसठवीं का एग्जाम देंगे 61.8% 2011 की जनगणना के हिसाब से। अंतिम आंकड़े यहाँ हम बात कर रहे हैं, फाइनल जो ये डाटा है वो हम बात कर रहे हैं। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर वाला राज्य केरल है 93%, सबसे कम पुरुष साक्षरता दर वाला राज्य बिहार है 71.2%, सबसे कम पुरुष साक्षरता दर वाला राज्य, जहां सबसे कम जो मेल है पढ़े लिखे हैं वो 71.2%, ठीक है। सर्वाधिक महिला साक्षरता दर वाला राज्य केरल 92.1%, सबसे कम महिला साक्षरता दर वाला राज्य भी बिहार ही है, ठीक है। तो यहाँ ये डाटा आप लोग याद रखें। लिंगानुपात 2011 के हिसाब से बात करते हैं तो लिंगानुपात जो है 2011 के डाटा के हिसाब से 943 महिलाएं प्रति 1000 पुरुष पे।
सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जो राज्य है वो केरल है, ठीक है, और न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य है हरियाणा। सर्वाधिक और न्यूनतम जब लिंगानुपात की बात हो रही है तो यहाँ बात इससे है कि केरल में पर हजार बच्चों पे जो है फीमेल्स की जो यहाँ पे संख्या है वो ज़्यादा है, और वहीं हरियाणा में हज़ार पुरुषों पे औरतों की संख्या यहाँ कम है। यहाँ ये बात है, सर्वाधिक लिंगानुपात से मतलब ये है और न्यूनतम लिंगानुपात से मतलब ये है। ग्रामीण नगरीय जनसंख्या की बात करते हैं तो कुल जनसंख्या हो गया 121 करोड़, जिसमें ग्रामीण जनसंख्या जो है उसका जो योगदान है तिरासी दशमलव तिरासी दशमलव तीन करोड़ यानी 68.8% हो गया टोटल जनसंख्या का, और नगरीय जनसंख्या जो है सैंतीस दशमलव सात करोड़ जो कि इकतीस दशमलव दो परसेंट हो गया टोटल जनसंख्या की, ठीक। नगरीय जनसंख्या में दशकीय 2001 से 2011 में जो वृद्धि हुई है वो रिकॉर्ड किया गया है 9.1 करोड़, ठीक है, जो कि 31.8% होता है नगरीय जनसंख्या में, ठीक है। और ग्रामीण जनसंख्या में जो ये रिकॉर्ड वृद्धि दर्ज की गई है वो है 9.05 करोड़ यानी 21.18%, ठीक है। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जो राज्य है वो गोवा है, ठीक है, 62.2%, और न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाला राज्य हिमाचल प्रदेश 10%। <clears throat> अब अनुसूचित जन जाति की जनसंख्या की बात करते हैं 2011 डाटा के हिसाब से कुल जनसंख्या जो है 21 करोड़ तेरह लाख अठहत्तर हजार छियासी यानी 16.6% हो गया टोटल का। पुरुष जनसंख्या इसमें जो एग्जिस्ट करती है वो दस करोड़ पैंतीस लाख पैंतीस हज़ार एक सौ पैंसठ, सोलह पॉइंट छः परसेंट पुरुष जनसंख्या हो गया। और महिला जनसंख्या इसमें जो है नौ करोड़ अठहत्तर लाख बयालीस हज़ार नौ सौ इक्कीस यानी 16.7% ये भी हो गया, ठीक है। चलिए, सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला राज्य का बात हो रहा है, ठीक है, उत्तर प्रदेश की बात हो रही है यहाँ पे। तो उत्तर प्रदेश में जो है ना टोटल हमारे इंडिया का एग्जिस्ट करता है 20.54%, ठीक है। देखिए चार करोड़ तेरह लाख संतावन हज़ार छः सौ आठ, ठीक है, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला, जो सर्वाधिक अनुसूचित बात हो रही है, जो कि हमारे इंडिया में जितने भी जो एग्जिस्ट करते हैं, जितने सारे जितने भी, उनमें सबसे ज़्यादा यूपी में ही एग्जिस्ट करता है, जो कि डाटा बनता है बीस दशमलव पाँच चार परसेंट। सबसे कम अनुसूचित जनसंख्या वाला राज्य जो है वो मिजोरम है, बारह हज़ार एक हज़ार दो सौ अट्ठारह सिर्फ है, यानी point zero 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 six percent, ठीक है। सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला प्रतिशत वाला राज्य जो है पंजाब है, 31.9%। और सबसे कम अनुसूचित जाति संख्या वाला राज्य जो है वो अरुणाचल प्रदेश है, सॉरी अरुणाचल प्रदेश एवं नागालैंड है, 0%, यहाँ एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं, ठीक है। याद रखें, ये ध्यान रखने वाली बात है, सबसे कम अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जो राज्य है वो अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड है, 0%। अब यहाँ आते हैं अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या 2011 के हिसाब से, ठीक है। तो कुल जनसंख्या जो इनका है टोटल इंडिया का बात हो रहा है दस करोड़ बयालीस लाख इक्यासी हज़ार चौंतीस यानी एट पॉइंट सिक्स परसेंट, जिसमें पुरुषों की जनसंख्या है पूरे इंडिया की बात हो रही है पाँच करोड़ चौबीस लाख नौ हज़ार आठ सौ तेईस, आठ पॉइंट चार परसेंट हो गया। और महिला जनसंख्या पाँच करोड़ अट्ठारह लाख इकहत्तर हज़ार दो सौ ग्यारह, आठ पॉइंट आठ परसेंट हो गया, ठीक है। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला राज्य जो है यहाँ पे मध्य प्रदेश है। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला राज्य मध्य प्रदेश एक करोड़ तिरपन लाख सोलह हज़ार अठहत्तर, जो कि पूरे इंडिया का fourteen point one six, fourteen point six nine percent हो जाता है। सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला राज्य जो है पंजाब एवं हरियाणा जीरो परसेंट, ठीक।
सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य मिजोरम 94% यहाँ पे, ठीक है। अब जन जनगणना 2011 के अनुसार भारत में सबसे कम एवं छोटे राज्यों की बात करेंगे हम। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़े राज्य जो हैं वो है उत्तर प्रदेश उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस, बिहार दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ बावन, आंध्र प्रदेश आठ करोड़ पैंतालीस लाख अस्सी हज़ार सात सौ सत्तर। उसके बाद आपको है महाराष्ट्र ग्यारह करोड़ तेईस लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ तिहत्तर तैंतीस तीन सौ तैंतीस, पश्चिम बंगाल नौ करोड़ बारह लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ बारह, ठीक है। चलिए अब यहाँ जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटे राज्यों की हम बात करेंगे, ठीक है। सिक्किम जो है सबसे छोटे राज्यों की बात करेंगे, सबसे पहले आ गया सिक्किम, ठीक है, छः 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 लाख दस हज़ार पाँच सौ सत्तर, अरुणाचल प्रदेश उसके बाद, ठीक है। सिक्किम के बाद यहाँ नेक्स्ट जो नंबर आता है वो मिजोरम का हो गया दस लाख संतानवे हज़ार दो सौ छः। उसके बाद नंबर आ जाता है अरुणाचल प्रदेश तेरह हज़ार तेरह लाख तिरासी हज़ार सात सौ सत्ताईस, फिर गोवा चौदह लाख अंठावन हज़ार पाँच सौ पचासी और फिर नागालैंड उन्नीस लाख अठहत्तर हज़ार पाँच सौ दो। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाले राज्य जो हैं मेघालय है सबसे पहले सत्ताईस दशमलव नौ परसेंट सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि का बात हो रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको आ गया अरुणाचल प्रदेश छब्बीस दशमलव जीरो परसेंट, फिर बिहार पच्चीस दशमलव चार परसेंट, फिर जम्मू कश्मीर तेईस दशमलव छः परसेंट और फिर झारखंड बाईस दशमलव चार परसेंट सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला राज्य बात हो रहा है, ठीक है। सबसे कम दशकीय वृद्धि वाले राज्य जो हैं वो हैं नागालैंड, यहाँ जो है माइनस में जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट, यहाँ वृद्धि नहीं हुई है, ठीक है। फिर यहाँ बात हो रही है केरल की 4.9 परसेंट, गोवा 8.2 परसेंट, आंध्र प्रदेश 11 परसेंट और सिक्किम 12.9 परसेंट। सर्वाधिक साक्षरता वाले राज्य केरल सबसे ज़्यादा है 94 परसेंट, ठीक है। फिर मिजोरम का नंबर आता है 91.3 परसेंट, देन आफ्टर नंबर आ जाता है हमारे गोवा का 88.7 परसेंट, त्रिपुरा 87.2 परसेंट, हिमाचल प्रदेश 82.8 परसेंट। सर्वाधिक साक्षरता वाले राज्यों की बात हो रही है, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे कम साक्षरता वाले राज्य, लीस्ट, ठीक है। तो बिहार यहाँ नंबर एक पे है, सबसे नीचे से एक पे, और सबसे कम बात किया जाए तो सबसे ऊपर चला जाएगा, ठीक है, 61.8 परसेंट। फिर आ जाता है अरुणाचल प्रदेश 65.4 परसेंट, फिर राजस्थान 66.1 परसेंट, फिर झारखंड 66.4 परसेंट और फिर आंध्र प्रदेश 67.0 परसेंट। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले राज्य की जो बात हो रही है तो यहाँ पे सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले राज्यों में बिहार सबसे ऊपर, इसमें भी, ठीक है, एक हज़ार एक सौ छः किलोमीटर, एक हज़ार एक सौ छः किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में जो है, जो है एक किलोमीटर के एरिया में एक हज़ार एक सौ छः व्यक्ति जो है निवास करते हैं यहाँ पे। पश्चिम बंगाल एक हज़ार अट्ठाईस व्यक्ति और केरल 860 व्यक्ति, उत्तर प्रदेश आठ सौ उनतीस व्यक्ति और फिर हरियाणा पाँच सौ तिहत्तर व्यक्ति। सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाले राज्यों की बात कर लेते हैं, ठीक है, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाले बात राज्य, ठीक है।
अरुणाचल प्रदेश यहाँ पे 17 किलोमीटर स्क्वायर में, एक किलोमीटर स्क्वायर में की बात हो रही है, 17 व्यक्ति यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं। मिजोरम बावन, सिक्किम छियासी, मणिपुर 115 और नागालैंड 119, ठीक है। सर्वाधिक लिंगा लिंगानुपात वाले राज्य, अब देखिए लिंगानुपात, सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्य हो रहा है तो केरल जो है पर 1000 लड़कों पे एक हज़ार चौरासी लड़कियां वहां पे हैं, ठीक है। तो सर्वाधिक लिंगानुपात यहाँ पे हो गया। फिर तमिलनाडु में हम आ जाते हैं, 1000 पे नौ सौ छियानवे लड़कियां यहाँ पे एग्जिस्ट करती हैं। आंध्र प्रदेश 1000 पे नौ सौ तिरानवे लड़कियां एग्जिस्ट करती हैं। मणिपुर 1000 पे नौ सौ बिरानवे लड़कियां एग्जिस्ट करती हैं और छत्तीसगढ़ 1000 पे नौ सौ इक्यानवे लड़कियां एग्जिस्ट करती हैं। सबसे कम लिंगानुपात वाले राज्यों की बात कर लेते हैं तो हरियाणा है यहाँ पे, ठीक है, सबसे टॉप पे। 1000 में आठ सौ उन्यासी जो लड़कियां हैं, एक हज़ार लड़कों के ऊपर आठ सौ उन्यासी लड़कियां एग्जिस्ट करती हैं। फिर जम्मू कश्मीर की बात कर लें, एक हज़ार पे आठ सौ नवासी लड़कियां, सिक्किम एक हज़ार पे आठ सौ नब्बे लड़कियां, पंजाब एक हज़ार पे आठ सौ पंचानवे लड़कियां और उत्तर प्रदेश एक हज़ार पे नौ सौ बारह लड़कियां। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाले राज्यों की बात करते हैं तो केरल है 96.1 परसेंट, पुरुष साक्षरता की बात हो रही है, ठीक है, केरल 96.1 परसेंट। फिर पुरुष साक्षरता में आता है मिजोरम 93.3 परसेंट, गोवा फिर आता है 92.6 परसेंट, त्रिपुरा 91.5 परसेंट और हिमाचल प्रदेश 89.5 परसेंट। सबसे कम पुरुष साक्षरता वाले जो राज्य हैं वो हैं बिहार 71.2 परसेंट, फिर से बिहार टॉप किया, ठीक है, और अरुणाचल प्रदेश यहाँ पे आ जाएगा 72.5 परसेंट। ये आंकड़ा है सबसे कम पुरुष साक्षरता वाले राज्यों का, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे अब इसका सब, सब, सबसे कम पुरुष साक्षरता वाले में आंध्र प्रदेश भी आता है, उसके बाद 74.9 परसेंट, मेघालय 76.0 परसेंट, जम्मू कश्मीर 76.8 परसेंट, ठीक है। सर्वाधिक महिला साक्षरता वाले जो राज्यों की बात कर लें हम तो यहाँ पे हो जाएगा केरल 92.1 परसेंट, ठीक है, मिजोरम 91.3 परसेंट, फिर गोवा 84.7 परसेंट, त्रिपुरा 82.7 परसेंट और नागालैंड 76.1 परसेंट। सर्वाधिक महिला साक्षरता वाले राज्यों की बात हो रही है, ठीक है। सबसे कम, सबसे लीस्ट की हम बात करें, सबसे कम महिला साक्षरता वाले राज्यों की जो बात हो रही है यहाँ पे, फिर से बिहार टॉप मारा, ठीक है, 51.5 परसेंट, राजस्थान 52.1 परसेंट, झारखंड 55.4 परसेंट, जम्मू कश्मीर 56.5 परसेंट और उत्तर प्रदेश 57.2 परसेंट। तो ये था भारत की जनगणना 2011 के हिसाब से हमारे फाइनल डाटा जो 2013 में पब्लिश हुआ था। तो ये bpsc जो अभी 27 को एग्जाम होना है उसके रिगार्डिंग में बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। एग्जाम में जाने से पहले एक बार इसको देखना जो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है, तो ये वीडियो उसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो ये वीडियो हमारी एक कोशिश है, ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है, और हमें ज़रूर सजेस्ट करें कि हमें किन किन सेक्टरों पर फोकस करना चाहिए और भी किस टाइप के वीडियो आपको चाहिए, तो हम कोशिश करेंगे वैसे वीडियोस आपको प्रोवाइड करने के लिए। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, दोबारा से मिलते हैं आपके साथ सेट नंबर 14 लेके edu teria का, जो कि होगा हमारा सेट नंबर 14 edu teria का bpsc practice set के लिए, ठीक है। तो उसके साथ दोबारा आपके साथ मिलेंगे। Till then take care, bye bye and God bless you all.